Bihar Live7 खबर की तह तक।
नमस्कार, मेरा नाम विक्रमादित्य है और आप देख रहे हैं Bihar Live7। अभी रात के साढ़े ग्यारह बज रहे हैं और हम आपको इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बताने जा रहे हैं। खबर यह है कि जहानाबाद के डीएम हिमांशु कुमार राय का जो है अब तबादला हो गया है और यहां नए डीएम RichiPandey के रूप में पदस्थापित हो गए हैं। सरकार ने निर्देश जारी कर दिया है। लगभग साढ़े ग्यारह बजे का वक्त अभी हो चुका है और सरकार के द्वारा जो निर्देश जारी किया गया है उसके मुताबिक जहानाबाद के डीएम हिमांशु कुमार राय का जो है तबादला कर दिया गया है और जहानाबाद में नए डीएम के रूप में RichiPandey को भेजा गया है। आपको बताते चले कि जहानाबाद के जो नए डीएम बनाए गए हैं RichiPandey, वो पहले से उप विकास आयुक्त पटना में जो है पदस्थापित थे और उन्हें अतिरिक्त प्रभार मिला हुआ था मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी पटना महानगर का। अब उन्हें जो है स्थानांतरित करते हुए जहानाबाद का डीएम बना दिया गया है। अब वो है जहानाबाद के डीएम के रूप में शपथ लेंगे, कार्यभार संभालेंगे। हिमांशु कुमार राय जो जहानाबाद जिला पदाधिकारी थे, उन्हें अगले आदेश तक के अपर सचिव पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग बिहार पटना में पदस्थापित किया गया है। तो यह इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है कि जहानाबाद के डीएम हिमांशु कुमार राय का तबादला कर दिया गया है। उन्हें जो है अपर सचिव बनाया गया है मत्स्य विभाग का, जबकि जो है जहानाबाद को नए डीएम के रूप में RichiPandey को दिया गया है। RichiPandey जो है अब जहानाबाद के नए डीएम के रूप में कार्यभार संभालेंगे और जहानाबाद को आगे ले जाएंगे। तो अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है जो कि जहानाबाद जिले वासियों के लिए सबसे बड़ी खबर, सबसे अहम खबर, रात के साढ़े ग्यारह बजे जो है सरकार का निर्देश आया है।